हेलो बच्चो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कक्सा आठ हिंदी वसंत के अंतर गयत पाठ दो लाख की चूडियां पाठ का सारांस और साती साथ पाठ से सम्मंदित प्रस्णों के उत्तर भी तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले आप ध्यान दें यहाँ पर यह आपका कक्सा आठ हिंदी वसंत के अंतर गयत पाठ दो लाख की चूडियां और हम आपको बताएंगे इस पाठ का सारांस लेकिन उससे पहले एक नजर डालते हैं पाठ पर आप देख सकते हैं बचो यहाँ पर यह आपका पूरा पाठ आप चाहें तो इसे यहाँ से सकते हैं और साथ ही साथ प्रसनों के उत्तर भी आप अपनी नोट बुक में नोट करें उन्हें याद करें और अपनी परिक्षा की अच्छी सी तैयारियां करें और देख रहें ना आप यहाँ पर आपका पार्ट समाप्त हो जाता है और साथ में देख सकते हैं आप यहाँ के लेखा का नाम कौन है कामता नाथ और यहां पर शुरू जाते हैं इस पार्ट के प्रस्न और इन सब प्रस्नों के उत्तर हम आपको यहां पर बताने वाले हैं लेकिन उससे पहले हम आपको बताएंगे पार्ट का स्वारांस तो आप लगातार देखते रहें वीडियो यानि के आपने सारे सभी पार्टों के प्रस्नों के उत्तर हमारे साथ तो चलिए शुरू करते हैं ज्यादा देर न करते हुए जान लेते हैं इस पार्ट के प्रस्न और देख रहें आप यह आपका पूरा पार्ट लाग की चूडियां और शुरू करते हम सबसे पहले पार पाट का सारांस तो बच्चो आप ध्यान दें आपको एक बार फिर से याद दिला दें आज हम पड़ने कक्सा आठ हिंदी बसंत के अंतरगेत पाट दो लाख की चूडियां और हम आपको बता रहे हैं सबसे पहले पाट का सारांस आप इसे अच्छे से समझें और याद करें लाख की चूडियां कामतानात की परसिद्ध कहानी है जिसमें लेखक ने सहरी करण और ओदोगिक विकास से गाओं के कुटी रुद्योगों की पीडा का वर्णन किया है समझें आप किसकी ए रचना कामतानात की परसिद्ध रचना लेखक कामतानात और इन्होंने यहाँ प जाया करता था कौन कामतानात उसमें मामा के गाओं में सबसे ज़्यादा बदलू मामा अच्छे लगते थे यानि कि जो लेखक थे उन्हें जुए अपने मामा के गाओं में जब वो जाता था तो सबसे अच्छे कौन लगते थे उसे बदलू मामा अन्य बच्चों की तरह वह अब भी उसे बदलू काका कहकर पुकारते थे बदलू जाती के मनिहार थे मनिहार क्या होता है चूडियां बेचने वाले जिसके पुस्तैनी पेसा चूडियां बनाना था बदलू का मकान उसे पर बना था मकान के सामने एक पुराना नीम का पेड़ था किसके मकान के सामने उसी के नीचे बैटकर बदलू अपना काम किया करता था बगल में भट्टी देखती रहती जिसमें पिगला कर लाख को सलाक के समान पतला कर चूड़ी का कर दिया करता था तो आप समझ गेंगे जो बदलू था बदलू क्या काम करता था चूड़ी बनाने का काम करता था किसकी लाख की चूडियां इसके बाद चूडी का अगर देकर बेलन नुमा मुंगेरियों पर रखकर गोल और चिकना बनाता उन्हें रंग चड़ा कर बेचा करता था बदलू एक उचे मचीय पर बैठ कर अपना काम क्या करता था दो पहर में लेकक का समय बदलू के पास ही बीता करता यानि कि जो लेकक थे कौन थे लेकक काम ताना जी ये क्या करते थे हमेशा बदलू के पास बैठे रहते थे और दो पर के समय खास तोर पर बदलू बहुत सु इस्तरियां उसकी बनाई हुई चूड़ियां पहनती और पास वाले गाउं में भी उसकी अच्छी मांग थी बदलू सुबाव से तो सीधा था लेकिन साधी भ्या के अवसर पर जीत पकड़ लेता था कपड़े अनाज पगड़ी और रुपे लेकर ही छोड़ता बदलू सुना ही देता था बदलू लेकर की अच्छी खातिवदारी करता गाय का दूद और आम के फसल के समय वह आम खिलाता लेकर को लाख की दो गोलियां दे देता लेकर कुछ वरसों तैक मामा के गाउं नहीं गया उसके पिता की बदली किसी अन्य सहर में हो गई यानि कि उसके पिता जो कामतानाथ थे उनके पिता का ट्रांसपर हो गया था दूसरे सहर में इसलिए उपने मामा के गाउं नहीं जा सका लेकर आट-दस वरसों बाद मामा के गाउं में गया और मामा के गाउं में सभी औरतों के कलाई उपर कांच की चूड़ीं को उसने देखा एक दिन मामा की लड़की फिसल कर गिर गई जिससे कांच की चूड़ी कलाई में गुश गई लेकक को मरम पटी करनी पड़ी सहसा उसे बदलू मामा की याद आई तो समझगे ना आप इस पार्ट में जो हम आपको बता रहें यहां पर कि जो है बदलू के पापा को जो लेकक ते काम कामतानात उनके पापा का ट्रांसपर हो गया था जिसके कारणों कापी समय तक बदलू काका से नहीं मिल पाए थे और जब लगवग दस साल बाद मामा के गाउं गए तो वहां पर उनने क्या देखा कि सब ओरत ने कांच की चूड़ी पहनी वी थी और जो लेकक ते कामताना पर वहां लेकक को पहचान नहीं पाया क्यूंकि काफी समय बाद मिला था दस साल बाद मिल रहे थे बदलू ने अपना काम बंद कर दिया था गाउं में कांच की चूड़ीों का परचार हो चुका था बदलू को खांसी की सिकायत थी मसीनी करण के यूग में कारीगरों के र जैसा नहीं था कि आसानी से तूड़ जाए तो यानि कि जब लेखा काफी वर्सों बाद दस साल बाद भी वहां पर बदलू को मिलने के लिए गया तो वहां पर बदलू ने उसकी अच्छी खातिरदारी की लेकिन गाए का दूद नहीं पिला पाया क्योंकि महें गाई अध प्रस्णों के उत्तर एक एक करके आप प्रस्णों को देखें उनके उत्तरों को देखें और उन्हें अपनी नोट बूग में नोट करें तो यहां पर चलते हैं अब याज प्रस्णों तर में पहला प्रस्ण है बच्पन में लेकक अपने मामा के गाउं चाओ से क्यों जात लेखक को बदलू काका से अत्तिदिक लगाओ था क्योंकि वहाँ लेखक को लाक की धेर सारी रंग बिरंगी गोलियां देता था जो उसे बहुत अच्छी लगती थी वैसे तो लेखक के मामा के गाओं आ होने के कारण उसे बदलू को मामा कहना चाहिए था पर लेखक उसे बदलू मामा न कहकर बदलू काका कहता था क्योंकि गाओं के सभी बच्चे उसे यही कहा करते थे तो आप समझगे न कि लेखक को जो है बदलू को मामा कहना चाहिए था लेकिन वो काका इसलिए कहता था क्योंकि गाओं के जो छोटे-छोटे बच्चे उदर थे वो सभी काका कहते थे इसलिए लेका भी उन्हें काका कहने लगा और इसलिए अपने मामा के गाउं जाता था, क्योंकि मामा के गाउं जाने पर उन्हें बदलू कारीगर मिलता था, जो उन्हें धेर सारी रंगभीरंगी लाक की गोली दिया करता था, जो लेक़को काफी अच्छी लगती थी, तो आपने देखा यहां पर यह था आपका पहला प्रस्ण और उसका उत्तर हमने आपको यहां पर बताया बचो इसके बाद आए जान लेते हैं दूसरा प्रस्ण है वस्तु विनिमै क्या है विनिमै क्या होती है बचो चलिए जान लेते हैं उत्तर में लिखेंगे वस्तु वि बर्तमान परिवेस में वस्तु का लेंदेन मुद्रा के रूप में होता है अब बिनिमे की परचलित पद्धोती पैसा है क्या समझे आप बच्यो वस्तु बिनिमे एक ऐसी प्रणाली है जिसमें एक वस्तु के बदले दूसरी वस्तु लिया दी जाती है जैसे कि आप किसी को चावल देते हैं तो उसके बदले वह आपको गिहूं देता है ना कि चावल के पैसे तो ऐसा पुराने समय में होता था इसलिए होता था क्योंकि उस जमाने में पैसे की कमी थी या पैसा होता ही नहीं था इसलिए लोग क्या करते थे एक वस्तु लेते थे और दूसरी वस्तु हो गया है मुद्रा का चलन है इसलिए आज के जमाने में आप बिनिमय की पर्चलित पद्धोती है वो क्या है पैसा है यानि कि वस्तो आप पैसे से खरीद सकते हैं इसके बाद यहां पर आपने देखा बचो यह था आपका दूसरा प्रसन और उसका उत्तर इसके बाद देख लेते हैं आईए तीसरा प्रसन है मसीनी युग ने कितने हाथ काड़ दी है इस पंक्ति में लेकक ने किस ब्यता की और संकेत किया है तो आप जानते हैं बचो उत्तर लिखेंगे इस पंक्ति में लेकक ने कारीगरों की ब्यता की और संकेत किया है कि मसीनों के आगमन के साथ साथ कारीगरों के हाथ से कामदंदा छिन गया है मानों इनके हाथ ही कड़ गये हो उन कारीगरों का रोजगार इन पैत्र कामदंदों से चलता था इसके अलावा उन्होंने कभी कुछ नहीं सीखा था वो पीडी-दर-पीडी अपनी इसकला को बढ़ाते चले आ रहे हैं और सा सीनों के प्रियोग से बदलू जैसे कुछलकारीगरों के हाथ से काम चिन गया वे या तो बेरोजगार हो गए या फिर अन्य को अन्य ब्यवसाय को अपनाने को ब्यवस हो गई तो यहां पर बचियो आप देख सकते हैं यह था तीसरा फ्रसन और इसमें पूछा था कि मसीन चूडियां बनाया करता था हाथ से बनाता था लेकिन काच की चूडियों के पर चलन ने जो है बदलू को बेरोजगार कर दिया और अब मसीनों से जो है सारे काम धंदे होने लगे हैं तो क्या होता है फिर उससे जो हाथ से जो रोजगार करते थे जो कारीगर थे हाथ के वो छिपी ना रह सकी उत्तर में क्या लखेंगे उत्तर लेकेंगे बदलू लाग की चूड़ियां बेचा करता था परन्तु जैसे जैसे कांच की चूड़ियों का परचलन बढ़ता गया उसका ब्यवसाय ठप पड़ने लगा अपने ब्यवसाय की या दुर्दसा बदलू को मन ही ध्यान देते हैं यह अभी अथा लेकर से छिपी ना रह सकी तो आई बास समझ में किस परकार आप उत्तर लिखेंगे चौथा प्रस्न यह आपके सामने और इस प्रस्न का उत्तर आप यहां से लिख सकते हैं बच्छो और इसके बात बात करते हैं पांच वां प्रस्न आता ह वो अब बेरोजगार हो गया, काम ना करने से उसका सरीर भी डल गया, उसके हाथों माते पर नसे उबर आई, अब वो अब बीमार और चिंतित रहने लगा, क्या समझें, तो यहाँ पर जो है, यह पांच वाँ प्रस्न और उसका उत्तर बच्चों आप यहाँ से लिखें, उस सबसे पहले जान लेते हैं, उत्तर में आप इस प्रकार से लिखेंगे, लाख की वस्तों का निर्मार भारत के, राजिस्थान, करनाटक और उतरपरदेश, आधी राजियू में होता है, और लाख की चुडियों से क्या-क्या बनती हैго, तो लाख की चुडियूं, लाक से च चाहँ करनाट्बक meglioर उत्रप्रदेश में ठीक हैं? लाग की वस्तों का निर्मान होता है तो च्छटा प्रस्न है बच्यों, आपके सामने और इसका उत्तर है यह रहा बात करते हैं आगे बासा की बात यहां पर प्रस्नी शूरू últimos आते हैं, बदलू को किसी बात से चिड़ थी तो थी कांच की चूड़ियों से और बदलू सुयम कहता है जो सुन्दरता कांच की चूड़ियों में होती है लाख में कहां संभव है एक तो आप समझ गए होंगे बदलू को कांच की चूड़ियों से चिड़ थी और दूसरा हुआ कांच क प्रस्ण यह है कि यह पंक्तियां बदलू की दो परकार की मनोदसाओं को सामने लाती हैं, दूसरी पंक्ति में उसके मन की पीड़ा है, उसमें ब्यंग भी है, हारे हुए मन से या दुखी मन से अतुआ ब्यंग से बोले गए वाक्यों के आर्थ सामाने नहीं होते, कुछ ब्य उत्र में क्या लखेंगे, उत्र इस प्रकार से लिखें ब्यंग वाक्यों के लिखेंगे सबसे पहले आप यहां पर, और उसके बाद लिखें, अब पहले जैसी आउलाद कहां, समझ गेए ना अप मेंके हिर्दे में छिपाद्दुक और ब्यंग देखने को मिलता है, उनका प्रकार से आप उतर लिखें अगला प्रसने यहां पर आठवा प्रसने है बदलू कहानी की दरश्टी से पात रहे क्या है बदलू कहानी की दरश्टी से एक पात रहे क्योंकि एक ब्यक्ति का नाम है और भासा की बात ब्याकरन की दरश्टी से अगर देखें तो यहां पर क्य है क्योंकि ब्यक्ति का नाम क्या होता है संग्या होता है संग्या है किसी भी ब्यक्ति अस्थान वस्तू विचार अत्वा भाव को संग्या कहते हैं ये तो आप जानते हैं संग्या को तीन बेदू में बाटा गया है कौन-कौन से तीन बेदू में ब्यक्ति वाचक संग्या जा जाने जाने वाली संग्या और भावाचक में आता है सुन्दरता नाजुक प्रसंता इत्यादी जिसमें कोई ब्यक्ति नहीं है और नहीं आकार या वजन परंत उसका अनुवा होता है पाठ से तीनों प्रकार की संग्या यह चुनकर लिखिए तो यहां पर आप देख सकते हैं और भावाचक में सुवाव रूची व्यथा यह लिख सकते हैं और यह हो जाएगा आपका उत्तर आटवे प्रस्न का उत्तर अगला प्रस्न है बच्चो नवा प्रस्न है गाओं की बोली में कई सब्दों के उचारन बदल जाते हैं कहानी में बदलू वक्त को क्या कहता है स समय को वक्त कहता है या वक्त कहता है उम्र वया आयू को उम्र कहते हैं इस तरह के अन्य सब्दों को खोजिए जिनके रूप परिवर्तन हुआ है अर्थ में नहीं तो आप समझगे नहीं यहाँ पर क्या कहा जा रहा है वक्त को समय भी कहा जाता है और वक्त भी कहा जाता है उम्र को वया आयू या उमर कहते हैं कई लोग इस तरह के अनेक सब्द यानि कि जो एक जैसे जिनका अर्थ निकलता है ऐसे सब्द जो है ये बने हुए तो यहाँ पर जो है उत्तर में क्या लेखेंगे आप उत्तर में लेखेंगे इनसान, इनसान के लिए मनुसे भी कहा जाता है आप जानते हैं इसी प्रकार रंज के लिए दुख कह सकते हैं आप गम या मायूसी जिन्दगी के लिए आप जीवन भी कह सकते हैं अवलाद के लिए संतान कह सकते हैं तो यह आपका उत्तर हो जाएगा बच्चों एक इनका जुए है दोनों बातों का आर्थ एक जैसा है तो आप इसे अच्छे से पढ़ें समझें और इसके साथ ही बच्चों यहाँ पर इस पार्ट से समधने प्रस्णों के उत्तर समापत होते हैं उम्मीद है कि आपको सभी पार्टों के प्रस्णोंतर हमारे साथ तो आज के लिए इतना काफी है मिलते हैं फिर अगली वीडियो में